ऑडियो सिक्स, पुस्तक देवताओं, अवतारों और ऋषियों की उपास्य गायत्री। लेखक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य। गायत्री क्या है? इस ब्रह्मांड में व्याप्त उस चेतना मानसरोवर को गायत्री कह सकते हैं, जो प्राणियों में ज्ञान संवेदना और पदार्थों में सृजन परिवर्तन वाली क्रियाशीलता बनकर काम करती है। इसे ब्रह्म चेतना से उद्भुत माना गया है। सृष्टि का विकास और विस्तार एक ही केंद्र बिंदु से हुआ है। यह बात प्रकारांतर से पश्चिमी विद्वान और भारतीय दार्शनिक दोनों ही मानते हैं। खगोल शास्त्रियों के मत में भी यह प्रारंभ में एक ही महत तत्व था, उसमें विस्फोट हुआ और तब से पदार्थ मंदाकिनियों के रूप में बहना प्रारंभ हुआ, जिससे ग्रह नक्षत्रों वाली सृष्टि की संरचना हुई। इस भौतिकवादी मान्यता में पदार्थ के लिए स्थान तो है, पर चेतना के लिए न होने से अपूर्ण जैसा है। भारतीय मनीषियों की गवेषणाएँ इससे कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। हमारे यहाँ की भी मान्यता यही है कि प्रारंभ में एकमात्र सत तत्व वाली ब्राह्मी चेतना ही थी। उसके नाभि देश से स्फुरन हुई एको हम बहुश्याम, मैं एक हूँ बहुत हो जाऊँ। उनकी यह इच्छा ही शक्ति बन गई और विश्व व्यवस्थापिका महाप्रकृति कहलाई। उसी को गायत्री कहते हैं। आध्यात्मिक भाषा में यह शक्ति सत, रज, तम तीन शक्तियों में विभक्त होती है। गायत्री महाविज्ञान में उन्हें ही गायत्री की ह्रीम अर्थात ज्ञान शक्ति या सरस्वती रूप, श्रीम अर्थात साधना या लक्ष्मी रूप, क्लीम शक्ति प्रधान अर्थात काली रूप कहा गया है। परमेश्वर और प्रकृति के संयोग से मिश्रित रजसत्ता उत्पन्न हुई वही जीव कहलाई। जिस तरह पुत्र में माँ और पिता दोनों के ही युग्म सूत्र क्रोमोसोम्स विद्यमान रहते हैं, उसी तरह जीव सत्ता में अपने पिता और माता दोनों की सत्ता विद्यमान रहती है। बालक अधिकांश जीवन अपनी माँ के सहारे व्यतीत करता है, वह उसकी प्रकृति के अधिक अनुकूल पड़ती है। इस तथ्य को भारतीय तत्वदर्शियों ने बहुत गंभीरता से अनुभव किया था, इसीलिए गायत्री उपासना को इतना महत्व दिया गया। उसमें भक्ति और कर्म, ज्ञान और वैराग्य सभी का समन्वय होने से गायत्री तत्वज्ञान लोक परलोक दोनों में ही सहायक होता है। सूक्ष्म प्रकृति वह है जो आद्य शक्ति गायत्री से उत्पन्न होकर सरस्वती, लक्ष्मी, दुर्गा में बढ़ती है। सर्वव्यापी शक्ति निर्झरनी पंच तत्वों से कहीं अधिक सूक्ष्म है। जैसे नदियों के प्रवाह में जल की लहरों का वायु के आघात होने के कारण कलकल से मिलती जुलती ध्वनियाँ उठा करती हैं, वैसे ही सूक्ष्म प्रकृति की शक्ति धाराओं से तीन प्रकार की शब्द ध्वनियाँ उठती हैं।
सत प्रवाह में ह्रीम, रज प्रवाह में श्रीम और तम प्रवाह में क्लीम शब्द से मिलती जुलती ध्वनि उत्पन्न होती है। उससे भी सूक्ष्म ब्रह्म का ओंकार ध्वनि प्रवाह है। नाद योग की साधना करने वाले ध्यानमग्न होकर इन ध्वनियों को पकड़ते हैं, उनका सहारा पकड़ते हुए ब्रह्म सायुज्य तक आ पहुँचते हैं। प्राचीन काल में हमारे पूजनीय पूर्वजों ने, ऋषि मुनियों ने अपनी सुतीक्ष्ण दृष्टि से विज्ञान के इस सूक्ष्म तत्व को पकड़ा था। उसी की शोध और सफलता में अपनी हस्तियों को लगाया था। फलस्वरूप वे वर्तमान काल के यशस्वी भौतिक विज्ञान की अपेक्षा अनेक गुने लाभों से लाभान्वित होने में समर्थ हुए थे। वे आदि शक्ति के सूक्ष्म प्रवाहों पर अपना अधिकार स्थापित करते थे। यह प्रकट तथ्य है कि मनुष्य के शरीर से अनेक प्रकार की शक्तियों का आविर्भाव होता है। हमारे ऋषिगण योग द्वारा शरीर के विभिन्न अंगों में छिपे पड़े हुए शक्ति केंद्रों को, चक्रों को, ग्रंथियों को, मातृकाओं को, ज्योतियों को, भ्रमरों को जगाते थे और उस जागरण से जो प्रवाह उत्पन्न होता था, उसे आद्य शक्ति के विभिन्न प्रवाहों में से जिनके साथ आवश्यकता होती थी, उनके साथ संबंधित कर देते थे। जैसे रेडियो का स्टेशन के ट्रांसमीटर यंत्र से संबंध स्थापित कर दिया जाता है तो दोनों की विद्युत शक्तियाँ सम श्रेणी की होने के कारण आपस में संबंधित हो जाती है तथा उन स्टेशनों के बीच आपसी वार्तालाप का, संवादों के आदान प्रदान का सिलसिला चल पड़ता है। इसी प्रकार साधना द्वारा शरीर के अंतर्गत छिपे हुए और तंद्रित पड़े हुए केंद्रों का जागरण करके सूक्ष्म प्रकृति के शक्ति प्रवाहों से संबंध स्थापित हो जाता है तो मनुष्य और आद्य शक्ति आपस में संबंधित हो जाते हैं। इस संबंध के कारण मनुष्य उस आद्य शक्ति के गर्भ में भरे हुए रहस्यों को समझने लगता है और अपनी इच्छानुसार उसका उपयोग करके लाभान्वित हो सकता है। चूँकि संसार में जो कुछ है, वह सब उस आद्य शक्ति के भीतर है। इसीलिए वह संबंधित शक्ति भी संसार के सब पदार्थों और साधनों से संबंध स्थापित कर सकती है। वर्तमान काल के वैज्ञानिक पंचतत्वों की सीमा तक सीमित स्थूल प्रकृति के साथ संबंध स्थापित करने के लिए बड़ी बड़ी कीमती मशीनों का विद्युत वाष्प, गैस, पेट्रोल आदि का प्रयोग करके कुछ आविष्कार करते हैं और थोड़ा सा लाभ उठाते हैं। यह तरीका बड़ा श्रम साध्य, धन साध्य और समय साध्य है। उसमें खराबी टूट फूट और परिवर्तन की खटपट भी आए दिन लगी रहती है।
इन यंत्रों की स्थापना, सुरक्षा और निर्माण के लिए हर समय काम जारी रखना पड़ता है तथा उनका स्थान परिवर्तन तो और भी कठिन होता है। यह सब झंझट भारतीय योग विज्ञान के विज्ञानवेत्ताओं के सामने नहीं थे। वे बिना किसी यंत्र की सहायता के तथा बिना संचालक, पेट्रोल आदि के केवल अपने शरीर के शक्ति केंद्रों का संबंध सूक्ष्म प्रकृति से स्थापित करके ऐसे आश्चर्यजनक कार्य कर लेते थे जिनकी संभावना तक को आज के भौतिक विज्ञानी समझने में समर्थ नहीं हो पा रहे हैं। इन उपलब्धियों का आधार है साधना। व्यक्ति साधना द्वारा अपनी पात्रता का विकास करता हुआ उस महाशक्ति से लाभान्वित हो सकता है। यह महाशक्ति सत, रज और तम इन तीनों प्रकृतियों को प्रमाणित कर मनुष्य जीवन में ज्ञान, क्रिया और आराधना के रूप में प्रकट होती है तथा उपासक को ज्ञानवान, क्रियाशील और धनवान बना देती है। गायत्री साधना द्वारा जो व्यक्ति आत्मिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास के लिए प्रयत्न करते हैं, वे अपनी अंतर्निहित क्षमताओं को जागृत कर उन पर अधिकार प्राप्त कर उन्हें वैसा ही उपयोगी बना लेते हैं जैसे बिजली, एटम, भाप आदि की शक्तियों पर अधिकार प्राप्त करके आज के वैज्ञानिकों ने उन्हें मनुष्य की सेवा में प्रयुक्त कर दिया है। भौतिक जगत में जो शक्ति भौतिक संपन्न दिखाई पड़ती है, वही अंतर्जगत में आध्यात्मिक क्षमता के रूप में प्रकट होती है। गायत्री की आध्यात्मिक शक्ति साधक के सामने वैसे ही सौभाग्य कहे जाने वाले जैसे अवसर प्रस्तुत करती है। गायत्री उपासना का छुटपुट लाभ कोई भी उठा सकता है। सकाम उपासनाएँ, बीज मंत्रों का प्रभाव, अनुष्ठान एवं पुरस्चरणों की श्रृंखला अपने ढंग के लाभ प्रदान करती है। उनके द्वारा साधक के छुटपुट कष्ट दूर होने एवं अभिष्ट सफलताएँ प्राप्त होने का क्रम चलता रहता है। ऐसे लाभ और चमत्कार आए दिन देखने को मिलते हैं, पर यह है छोटे स्तर की वस्तुएँ। अमुक कष्ट को दूर कर लेना या अमुक सफलता को प्राप्त कर लेना कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसा लाभ तो भौतिक प्रयत्नों से भी प्राप्त किया जा सकता है। उपासना का लाभ तो अंतरात्मा को अनंत सामर्थ्य से भर देना और चंदन के वृक्ष की तरह स्वयं ही सुगंधित होने के साथ साथ समीपवर्ती झाड़ झंखाड़ों को भी अपने ही समान सुरभित कर देना है। ऐसा उच्च स्तरीय लाभ प्राप्त करने के लिए मनुष्य को ब्राह्मणत्व के अनुरूप गुण, कर्म, स्वभाव अपने में उत्पन्न करने पड़ते हैं। तभी वह खजाना मिलता है जिसके लिए ब्रह्म विद्या ने ब्राह्मण का उद्बोधन करते हुए उसे उस महान भांडागार को हस्तगत कर लेने की प्रेरणा दी है। गायत्री के महामंत्र में जिन देवशक्तियों का समावेश है, वे सत्पात्र पर ही अवतरित होती हैं। स्वर्ग से उतरकर गंगा पृथ्वी पर आई तो उनके धारण करने के लिए शिव जी को अपनी जटाएँ फैलाकर अवतरण की पृष्ठभूमि तैयार करनी पड़ी थी। भागीरथ के तप से प्रसन्न होकर गंगा ने पृथ्वी पर उतरने का वरदान तो दिया था, पर साथ ही यह भी कह दिया था कि यदि मेरी धारा को संभालने वाली भूमिका न बनी तो धारा पृथ्वी में छेद करती हुई पाताल को चली जाएगी। उसका लाभ भूलोक वासियों को न मिल सकेगा। इस आवश्यकता की पूर्ति जब शंकर भगवान ने कर दी, तभी गंगा अवतरण संभव हो सका। गायत्री महाशक्ति की भी ठीक यही स्थिति है। उसे धारण करने के लिए समर्थ पृष्ठभूमि की अनिवार्य रूप से आवश्यकता है और इस आवश्यकता की पूर्ति ब्राह्मणत्व के गुण, कर्म, स्वभाव से संपन्न साधक ही कर सकता है। ऐसा ब्राह्मण मंत्र की महाशक्ति को अपने में धारण कर सकता है और उससे व्यक्ति एवं समाज का महान उपकार साध सकता है। कहा भी है, दैवाधीनम जगत सर्वम मंत्राधीनाश्च देवता, ते मंत्रा ब्राह्मणाधीनास्तस्याद विप्रो ही देवता। मत्स्य पुराण। देवताओं के अधीन सब संसार है। वे देवता मंत्रों के अधीन है। वे मंत्र ब्राह्मण द्वारा प्रयुक्त होते हैं, इसीलिए ब्राह्मण भी देवता है। महर्षि वशिष्ठ इसी प्रकार के सुर पृथ्वी के देवता थे। उनके पास नंदिनी कामधेनु अर्थात गायत्री की महाशक्ति थी। राजा विश्वामित्र के साथ जब वशिष्ठ का युद्ध हुआ और राजा की विशाल सेना परास्त हो गई तो विश्वामित्र के मुख से यही निकला, धिक बलम क्षत्रिय बलम ब्रह्म तेजो बलम बलम। अर्थात भौतिक बल धिक्कारने योग्य तुच्छ एवं नगण्य है। वास्तविक बल तो ब्रह्म बल ही है, वही मंत्र बल है, वही सच्चा बल है। यह कहते हुए विश्वामित्र ने राजपाट का परित्याग कर दिया और ब्रह्मबल प्राप्त करने के लिए तप करने लगे। गायत्री ब्रह्म शक्ति के स्वरूप, क्रियाकलाप एवं उपयोग को शास्त्रों में अनेक उदाहरणों के साथ बताया गया है। कहीं तो उस शक्ति ने स्वयं ही अपने स्वरूप का परिचय दिया है और कहीं देवताओं ने अथवा ऋषियों ने स्तवन के रूप में उसके स्वरूप का गुणगान सहित वर्णन किया है। इन वर्णनों के आधार पर यह जाना जा सकता है कि गायत्री शक्ति तत्व का इस संसार में कहाँ, किस प्रकार उपयोग हो रहा है।
गायत्री पर देवतेति गहिता ब्रह्मैव चिद रूपिणी। यह गायत्री सबसे परा देवता है, ऐसा कहा गया है। यह चित्त स्वरूप वाली साक्षात ब्रह्म ही है। गायत्री तो परम तत्व गायत्री परमा गति वृहद पाराशर पाँच चार। गायत्री ही परम तत्व है, गायत्री ही परम गति है। गायत्री सा महेशानी पर ब्रह्मात्मिका मता रुद्रतंत्र। यह गायत्री ही पर ब्रह्मात्मिका और महेश्वरी है। गायत्री पर देवतेति कथिता ब्रह्मैव चिद रूपिणी गायत्री पुरस्चरण पद्धति। परादेवता चित रूपिणी एवं साक्षात ब्रह्म गायत्री ही है। तदक्षरम तत्सवितुर्वरेण्यम प्रज्ञा च तस्याः प्रसता परासा। गुह्योपनिषद। वही अक्षर ब्रह्म है, वह तत्सवितुर्वरेण्यम प्रज्ञा है, सुविस्तृत पराशक्ति है। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इंद्रियाणां धिष्ठात्री भूतानां चाखिलेषु या भूतेषु सततं तस्यै व्याप्तै देव्यै नमो नमः। मार्कंडेय पुराण। जो महाशक्ति संपूर्ण प्राणियों में शक्ति रूप विद्यमान है, इंद्रियों की अधिष्ठात्री देवी है एवं पंच तत्वों की संचालिका है, उसे बार बार नमस्कार। गायत्री वा इदं गुं सर्व भूतम यदिदं किं च वाग्यै गायत्री वाग्वा इदं गुं सर्वं भूतं गायति च त्रायते च। या वै सा गायत्रीयं वावसायेयं पृथिव्यस्याग्वं हीदं गुं सर्वं भूतं प्रतिष्ठतमेतामेव नातिशीयते। छांदोग्य तीन बारह एक दो। गायत्री समस्त पंचभूतों में व्याप्त है। जो कुछ यहाँ है सो सब गायत्री ही है। यह वाणी ही वर्णन और रक्षण करती है। यह पृथ्वी गायत्री है जिसमें संपूर्ण प्राणी रहते हैं। शेषा चतुष्पदा षड विद्या गायत्री तदेत दृचाभ्य नुत्तम एतावानस्य महिमा ततो जायागुंश्च पुरुषाः पादोस्य विश्वाभूतानि त्रिपादस्यामृतम दीविति। छांदोग्य तीन बारह पाँच। यह गायत्री चार पद वाली और छह भेदों वाली है। इस गायत्री की अविच्छिन्न महिमा है। यह तीन पद वाला परम पुरुष अमृत और प्रकाश बनकर आत्मा में स्थित हो। इसका एक पद संतोष विश्व है।
गायत्री की चेतनात्मक धारा सद्बुद्धि के ऋतंभरा प्रज्ञा के रूप में काम करती है और जहाँ उसका निवास होता है, वहाँ ब्राह्मणत्व और देवत्व का अनुदान बरसता चला जाता है। साथ ही आत्मबल के साथ जुड़ी हुई दिव्य विभूतियाँ भी उस व्यक्ति में बढ़ती जाती हैं। गायत्री को ब्राह्मण का मंत्र कहा जाता है। इसका तात्पर्य यह नहीं है कि ब्राह्मण बिरादरी के अतिरिक्त दूसरी बिरादरी वाले उसकी साधना नहीं कर सकते, वरन इसका तात्पर्य यह है कि जो इस महाशक्ति का परिपूर्ण लाभ उठाना चाहें, उन्हें जब तक ही नहीं अपने व्यावहारिक जीवन में ब्राह्मणत्व का अवतरण भी करना चाहिए। चरित्र जितना शुद्ध होगा, यह महामंत्र उतना ही प्रखर लाभ पहुंचाएगा। चरित्रवान व्यक्ति की थोड़ी सी उपासना भी इतना अद्भुत लाभ दिखाती है, जितनी कि दुष्चरित्र व्यक्ति के आजीवन क्रियाकृत्य भी नहीं कर सकते। ब्राह्मणत्व यदि अपने भीतर पैदा कर लिया जाए तो गायत्री उपासना के जो लाभ शास्त्रकारों ने बताए हैं, उनकी सत्यता अक्षरशः प्रत्यक्ष की जा सकती है।